मिजोरम से खबर है, मिजोरम में पत्तर की खदान ढहने से हाथसा हो गया है, हाथसे में साथ लोगों की मौत हो गई है आईजोरम के बाहरी इलाके में ये खदान ढह गई, ये तस्मीरे देखे आई है, हाथसे वाली जगव पर रेस्क्यू ऑपरेशन किया जा रहा है इस वक्त, आईजोरम के बाहरी इलाके के ये तस्मीर है, जहां पर खदान ढह गई है, जिसके बाद पानी का बहाव भी तेज ह गया और rescue operation किया जा रहा है इस हाथसे में साथ लोगों की मौत हो गई है एक और बड़ी खबर असम के सिल्चर में तूफान रेमल का असर देखने को मिला है भारी बारिश की वज़े से सड़क बह गई है हफलॉंग सिल्चर को जोड़ने वाली सड़क जो है वो बह गई है यह तस्वीर आपको दिखा रहे हैं जहाँ पर भारी बारिश के बाद हालात काफी बिगड़ गए है असम के सिल्चर की तस्वीर आपको दिखा रहे हैं रेमल तूफान का असर देखने को मिला तो कई जगहों पर कटान हो गया है और संपरक रास्तों से कट गया है सिल्चर से तस्वीर आपको दिखा रहे हैं जहां पर रेमल तूफान का असर यहां पर भी देखने को मिला है तो दूसरी तस्वीर आपको हम दिखा रहे हैं मिजोरम की जहाँ पर आईजोल के बाहरी इलाके में एक खदान डह गई, साथ लोगों की मौत हो गई और पहली तस्वीर जो हम दिखा रहे हैं सिल्चर से दिखा रहे हैं जहाँ पर तूफान रेमल जो आया पश्चे मंगाल और बंगाल की खाड़ी के तटीय इलाकों पर इसका असर देखने को मिला असम में भी देखने को मिला है, सिल्चर में भी देखने को मिला है तेज बारिश के बाद हर जगा बहाव देखने को मिला है भारी बारिश की वज़े से सड़क बह गई है